बॉर्णिंग बच्चों, आज का हमारा काम, आज मैंने लिया है आपके लिए रिविजन वर्ट उन्रावरित्ती कारिया इसमें मैंने पहला प्रेश्ण लिया है, पैदल हरकारों को किसे तरह की मुसीबतों का सामना करना पढ़ता था या पढ़ता होगा ठीक है, यह question मैंने आपको लिखवाया भी है और online class अब आपके लिए है, बहुत अच्छे से मैंने इसे explain किया है तो आप इसको याद करके इसका उत्तर अच्छे से आज लिख लीजिए अगरा question है बच्छों, नाम न होने से पत्र को सही जगह पहुंचाने में क्या समस्या हो सकती है याद करिए, यह भी मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाया हुआ है, लिखवाया हुआ है बस आप याद करके लिखें, ठीक है, नकल न मार न विलकुल भी आपका revision है, practice बार बार करिए, तीसरा question है, इला कितने साल की है, ठीक है अगरा question है बच्छों, हुमाओं में मकर संक्रांती को किस नाम से मनाया जाता है आपने पाठ बढ़ा है, मैंने समझाया है, इसका अंसर भी आप लिखेंगे नहीं आता तो पहले याद कर लीजिए, उसके बाद लिखिए तिल का किन किन रूपों में उप्योग किया जाता है ये तो मैंने बिलकुल आपको अभी परसु ही करवाया है वैसे भी ये तो एक common sense है, पच्छों को पता है उनके घरों में तिलों का कई चीजों में बेप्योग होता है और especially सर्दियों में, है न, आंसर आप बहुत अच्छे से लेखेंगे अगला है, बर्फ में अधिक देर तक रहने से कौन सी बीमारी हो जाती है यह पाठ के बीच में से question बनाया है और आपको करवाया है, बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से मैंने explain किया था ये भी question आपके लिए इसके इलावा बच्छों, सिलाई कड़ाई से सम्मंदित चार शब्द लिखो ठीक है, यह इलागा जो पाठ है, जहां चाहा वहरा उससे लिए हुआ है, और सिलाई कड़ाई से सम्मंदित आपने चार शब्द लिखने है, इसके लावा बच्छों, पूरा revision आप कर लीजिए आप अनुछियत की practice कर लीजिए, उस तके हमारी मित्र है या मैं, या जब मुझे डर लगा था और जितना भी मैंने grammar को आपको जितनी भी व्याकरण में आपको मैंने चीज़ें करवाई है संग्या है, सर्वनाम है, क्रिया है, विशेशन है, क्रिया विशेशन है वाक्यांच के लिए एक शब्द है, परियाई वाची है, शब्द अर्थ है, समान अर्थक शब्द है, आप याद करिए जितना कुछ मैंने अभी तक आपको करवाया है, तो सारा का सारा आपको याद करना है, प्राहना पत्र को बहुत अच्छे से लिखिए, इसके अलावा ए किसी से हो गई होगी ठीक है तो चलिए शुब कामना है कल के पेपर के लिए आपके लिए ओके बच्चों